नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों, पौदे ना सिर्फ घर को खूपसूत बनाते हैं, बलकि खर की सुख स्मिर्दी का भी प्रतिक होते हैं पास्तु शास्तर के उनसाथ, घर में पौदे लगाना बहुत ही शुब होता है ज्यादा तर लोगों को इस बात का पता ही है, कि खर में मनी प्लांट लगाने से आर्थिक स्मिर्दी बढ़ती है लेकिन क्या आप जानते हैं, कि मनी प्लांट के इलावा कई ऐसे पेड़ पौदे हैं जिन्हें अगर हम अपने खर की आंदन में लगाते हैं, तो खर में कभी भी धन में कमी नहीं होती आये दोस्तों जानते हैं वो कौण कौण से पौदे हैं, इनको लगाने से खर में कभी भी धन की कमी नहीं होती और खर में हमेशा सुक शांती का वास होता है दोस्तो खर के सामने बांस के पौदे का पूना बहुती शुमाना जाता है बास्तु शास्तर के अमसाथ अगर इससे खर के इशान कौन में यानि उत्तर पूर्व या फिर उत्तर दिशा में लगा दिया जाए तो खर में पैसों की बरकत होने रखती है खर के सामने पास का पौदा अगर हो तो आप कभी भी कंगाल नहीं होंगे दोस्तो बास्तु शाहत्र में बेल के पेड को भी शुमाना गया है थार्मिक मानताओं के अंसार बेल के पौदे में भगवान फोलेनाथ का पास होता है और जिस खर के द्वार पर सोयम भगवान शिव के नजर है वहां कभी तंगी और गंगाली रह ही नहीं सकती दोस्तो खर में सुख स्मर्दी के प्रती के रूप में मनी प्लान का पौदा सबसे ज़्यादा दोप्रिय है यह पौदा जितनी तेजी से बढ़ता है घर में उतनी ही तेजी से धन आता है घर में मनी प्लान लगाते समय इस बात का ख्यार लखें कि इससे अगनी दिशा यानि दक्षिन पूर में ही लगाना चाहिए मनी प्लान के पौदे को कभी भी सीधा जमीन पर ना रखें इसकी पत्तियां अगर जमीन पर बिखरने लगें तो ये बहुत ही अशुब होता है तो दोस्तो इन बातों का आप त्या लखें दोस्तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइप और कुमेंट जोड़ करें नमस्कार दोस्तो